दोस्तो बिना घर के खुद को मैजिंग कर पाना नामुंकिन सा लगता है यह इंसानों के साथ साथ पसु पक्षियों के भी बात कर रहा हूं हम अपने जीवन की सारी पुन्जी अपने घर बनाने में लगा देते हैं और लगाएं भी क्योंने आखिर हमें और हमारे आने वाले पुड़ी को अपना सारा समय यहीं तो बिताना है यही बात पसु पक्षी पर भी लागू होता है तो जब भी आपने किसी पक्षी के घोसले को देखा होगा तो आपने एक चीज नोटिस जरूर की होगी वो कितने अच्छे से घोसले का डिजाइन करते हैं हैरानी की बात तो यह है कि पक्षी अपने चोच और पंजे के दम पे इतने खुबसूरत घोसले बना डालते हैं यानि इंसानों की तरह पक्षी को भी अपना घर को खुबसूरत आकरसित बनाना अच्छा लगता है बेट होता है most beautiful birds nets in the world नंबर 5 टेलर बर्स नेट्स इस बर्स का नाम इसके घोषले बनाने के तरीके से ही पड़ा यह भी अपने घोषले को एक पत्ते के कार्मर को इस्टीज करके बनाती है, ये पक्ची सौथ इस्ट एसिया में पाय जाता है इसका घोसला सूखी पत्ती और मकरे की जाल को इकठा करके बनाया जाता है और लगबग 150-200 इस्टीज लगाने के बाद ही किसी पत्ती में वो अपना घोसला बनाती है ये पक्ची सौथ अफरिका में पाय जाते हैं, ये रहने के लिए घोसला नहीं बलकि पूरा अपार्टमेंट पनाते हैं जिसमें नैचरल एसी का भी विवस्ता राता है पेड़ों पर बनाये गए इस इस्टर्चर में लगबग 100 से भी जादा पक्ची रहते हैं और सभी मिलकर इस घोसले का निरुमान करते हैं और रखरकाओं भी करते हैं नीचे से देखने पर आपको अलग-अलग चैंपर निजर आये में जिसकी बनावट इस तरह से की गई होती है कि जो दीम में घोसले को ठंडा रखती है और रात में गरम रखती है करते हैं अपने घोसले को डोकरेट करने के अपनी घोसले को डेखुरेट करने के सूखी पत्टी और धनी को इकठा करके दोनों मेल और फिमेल बड्स एक कुफा की तज़र इस घर को बनाकर सजाते है नमबर तू बूबी ट्रोटेट हमिंग बर्ड अपच्छी की करते हैं और इस घोसले को बनाने के लिए दिन में 7 घंटा काम करती है और एक हपते तक घोसले को बनाने के लिए मैटरियल का इकठा करती है जिसमें घास पत्ती की जगर और इस सब सॉप मेट्रियल से बनता है एक सांधार तब से घोसला जिसे बाहर से डेकुरेट भी किया जाता है और ये अंदर से इतना सॉप होता है ताकि अंडे को प्रोटिट किया ला सके नंबर वन वीवर्द वर्डनेश हमारे इस लिष्ट में ये जिल्लो कलर का खुमशूरत पक्चि जो इंडिया में पाया जाता है और ये पक्चि घोसला बनाने का काम मेल बड़ करता है फिमेल बड़ को एक्ट्रेक्टिब करने के लिए इस घोसले को बनाता है और इसका जन्बे बक खास के लंबे पत्ती को चुनकर सर्कुलर सेप में उना जाता है और इसका बनावत इतना सांधाल होता है कि ताकि फिमेल बड़ जब भी मिलने आए तो अनकमपटेवल महिसुस नहीं करें यह 100% वाटर कुरूप होता है तो आज के लिए इतना ही आपको किस पप्ची का घोसला पसंद आया मुझे कमेंट करके जिरूप लिए और वीडियो को लाइक से है सस्क्राइब पुड़ा कर दी है जिसे हमारे महनेट को पुड़ा बुश्ट मिले और चैनल को सस्क्राइब कर लें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तब सबसे पहले पूचेंग अगले वीडियो में थैंक्यू पर वाचिए अगले वीडियो को लाइक दिजिए और अगर आप नए है तो चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लिजिए जिससे नए विडियो की नोटिविकेशन आपता सब्सक्राइब पहुचे Thank you for watching